Hello and welcome friends, stock market STV के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम आज के मार्केट के बारे में चर्चा करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कल का मार्केट कैसा जाने वाला है। आप लोगों से मेरा सिर्फ एक ही अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज के मार्केट की। आज के सेशन में सेंसेक्स शून्य दशमलव पाँच शून्य परसेंट नेगेटिव है, nifty50 शून्य दशमलव चार दो परसेंट नेगेटिव है, बैंक निफ्टी शून्य दशमलव दो चार परसेंट नेगेटिव है और निफ्टी मिड कैप हंड्रेड शून्य दशमलव शून्य सात परसेंट पॉजिटिव है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो की अगर बात करें तो सात सौ पचानवे स्टॉक एडवांस कर रहे थे और एक हजार तीन सौ उनतालीस स्टॉक डिक्लाइन भी कर रहे थे। इससे पता चलता है कि आज का मार्केट बेयरिश सेंटिमेंट दिखा रहा था। nifty 500 की अगर हम बात करें तो top gainers में हिंद कॉपर आठ दशमलव शून्य सात परसेंट, भेल पाँच दशमलव आठ एक परसेंट, कोल इंडिया पाँच दशमलव दो नौ परसेंट और केनरा बैंक चार दशमलव एक छह परसेंट तेजी दिखा रहे थे और top losers में ग्लेनमार्क पाँच दशमलव शून्य तीन परसेंट, पेज इंडस्ट्रीज तीन दशमलव चार चार परसेंट, बायोकॉन तीन दशमलव एक सात परसेंट और चंबल फर्टिलाइजर्स दो दशमलव नौ शून्य परसेंट मंदी दिखा रहे थे। आज जिन Stocks में वॉल्यूम बेस्ड काम हो रहा था उनमें वोडाफोन आइडिया, भेल, पीएनबी और पावर फाइनेंस शामिल है। आज बावन वीक हाई टच करने वाले शेयर्स में कोल इंडिया, केनरा बैंक, एमसीएक्स इंडिया और पावर फाइनेंस शामिल है। इन Stocks में अब आपको प्रॉफिट बुकिंग की संभावना के चलते अलर्ट रहना चाहिए। ग्लोबल मार्केट की अगर हम बात करें तो गिफ्ट निफ्टी इस वक्त उन्नीस हजार सात सौ छब्बीस रुपए और पचास पैसे पर ट्रेड कर रहा है, यानी कि एक दशमलव एक छह परसेंट पॉजिटिव। अमेरिकन बाजार की अगर बात करें तो डो जोन्स इस वक्त एक दशमलव चार आठ परसेंट पॉजिटिव चल रहा है, नैस्डैक दो दशमलव तीन पाँच परसेंट पॉजिटिव चल रहा है और एस एंड पी 500 इस वक्त दो दशमलव शून्य चार परसेंट पॉजिटिव चल रहा है। यूरोपियन बाजार में एफ टी एस ई इस वक्त शून्य दशमलव तीन एक परसेंट पॉजिटिव चल रहा है, सी ए सी एक दशमलव छह शून्य परसेंट पॉजिटिव चल रहा है और डेक्स एक दशमलव सात छह परसेंट पॉजिटिव चल रहा है। एशियाई बाजार में आज थोड़ा सा बेयरिश सेंटिमेंट था, पांच इंडेक्स पॉजिटिव थे तो तीन इंडेक्स नेगेटिव भी थे। अब अगर हम कल की पॉसिबिलिटीज की बात करें तो nifty50 में आरएसआई नेगेटिव सिग्नल दिखा रहा है और एमएसीडी।
भी नेगेटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि nifty50 ने आज अपने फर्स्ट सपोर्ट से ऊपर और फर्स्ट रेजिस्टेंस के नीचे क्लोज किया है और nifty50 ने आज उन्नीस हजार चार सौ छियासी रुपए और पचहत्तर पैसे पर ओपन होने के बाद उन्नीस हजार चार सौ चौरानवे रुपए और चालीस पैसे का हाई और उन्नीस हजार चार सौ चौदह रुपए और पचहत्तर पैसे का लो बनाने के बाद उन्नीस हजार चार सौ तैंतालीस रुपए और पचपन पैसे पर क्लोज किया है, जो शून्य दशमलव चार दो परसेंट यानी कि बयासी रुपए नेगेटिव है। अब तक के हिसाब से कल का बाजार बुलिश जाना चाहिए, अनलेस कल बाजार बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन खुल जाए। nifty50 में अभी जो अपसाइड लेवल्स नजर आ रही है वो है पहला रेजिस्टेंस उन्नीस हजार पाँच सौ अट्ठाईस रुपए और चालीस पैसे, दूसरा रेजिस्टेंस उन्नीस हजार आठ सौ पचपन रुपए और पचपन पैसे और तीसरा रेजिस्टेंस बीस हजार दो सौ बयालीस रुपए और पच्चीस पैसे और डाउन साइड लेवल्स में पहला सपोर्ट उन्नीस हजार दो सौ चौबीस रुपए और पैंतीस पैसे, दूसरा सपोर्ट अठारह हजार आठ सौ पचानवे रुपए और दस पैसे और तीसरा सपोर्ट अठारह हजार छह सौ चौवन रुपए और पचास पैसे। बैंक निफ्टी की अगर बात करें तो बैंक निफ्टी में आरएसआई नेगेटिव सिग्नल दिखा रहा है और एमएसीडी भी नेगेटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि बैंक निफ्टी ने आज अपने फर्स्ट रेजिस्टेंस से ऊपर क्लोज किया है और बैंक निफ्टी ने आज तैंतालीस हजार नौ सौ पंद्रह रुपए और दस पैसे पर ओपन होने के बाद तैंतालीस हजार नौ सौ सत्तर रुपए और पचहत्तर पैसे का हाई और तैंतालीस हजार छह सौ इक्यासी रुपए और चालीस पैसे का लो बनाने के बाद तैंतालीस हजार आठ सौ इक्यानवे रुपए और पच्चीस पैसे पर क्लोज किया है, जो शून्य दशमलव दो चार परसेंट यानी कि एक सौ पांच रुपए और चालीस पैसे नेगेटिव है। तो बैंक निफ्टी कल के दिन के लिए पॉजिटिव नजर आ रहा है। बैंक निफ्टी में अभी जो अपसाइड लेवल्स नजर आ रही है वो है पहला रेजिस्टेंस तैंतालीस हजार आठ सौ बासठ रुपए और पैंतालीस पैसे, दूसरा रेजिस्टेंस चवालीस हजार छह सौ सत्तर रुपए और पंद्रह पैसे और तीसरा रेजिस्टेंस पैंतालीस हजार एक सौ चालीस रुपए और डाउन साइड लेवल्स में पहला सपोर्ट बयालीस हजार छह सौ चौंतीस रुपए और पचहत्तर पैसे, दूसरा सपोर्ट बयालीस हजार बीस रुपए और पचानवे पैसे और तीसरा सपोर्ट इकतालीस हजार एक सौ अस्सी रुपए और पचास पैसे। फिर भी हमें कल की एशियन मार्केट और गिफ्ट निफ्टी के चाल को देखने की जरूरत है। बाकी डिपेंड करता है आज का अमेरिकन मार्केट और गिफ्ट निफ्टी कहां पर क्लोज करता है और कल गिफ्ट निफ्टी कैसे मूव करता है इस बात पर। अभी तक के एनालिसिस के हिसाब से कल का मार्केट गैप अप ओपन होना चाहिए, तो आपको आपके सारे ट्रेड्स अकॉर्डिंगली प्लान करने हैं और बाजार के मूवमेंट के साथ ही आपको एंट्री और एग्जिट करना है। बाकी अगर Stocks की बात करें तो Stocks को अपने डायरेक्शंस के हिसाब से ही मूव करना चाहिए, अनलेस कल बाजार में कोई बहुत बड़ा अप मूव या डाउनफॉल ना आ जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल आपसे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।